दोस्तों अगर आप इस चैनल पे पहली बार आएं तो सब्सक्राइब जरूर कीजेगा और बेल आइकन पे याद से क्लिक कीजेगा आपको तुरंत नोटिफिकेशन्स मिल जाएंगे अपने कपड़ों को दोने के लिए हम डिटरजेंट्स का यूज करते हैं ये मैल पसीने और काम करते वक्त लगने वाले दागों को हटाता है लेकिन क्या इनके कुछ साइड एफेक्ट्स भी हैं हर बार जब आप डिटरजेंट्स का यूज करते हैं तो उसका प्रभाव हमारे परियावरन यानि एन्वायमेंट पर पड़ता है सबसे पहले बताईए पाउडर्ड या लिक्विट साबुन कौन से केमिकल्स या पदार्थों से बने होते हैं वीडियो को रो किये और सोचिए हम जिन केमिकल्स का यूज कपड़ों के दाग हटा कर उनमें सफेदी लाने क लिए करते हैं वो एक कॉंप्लेक्स मिक्स्चर होते हैं इनमें करी सर्फेक्टेंट्स होते होते हैं जो चिकने दागों को पानी में घुलने में मदद करते हैं تाकि उन्हें आसानी से खटाया जा सके पाउडर्ड या लिक्विट साबुन और डिटरजन्स अक्सर बेसिक हो कपणों को एक विशेश खुश्बू देने के लिए डिटरजेंट्स में कई सुगंधित केमिकल्स भी मिलाए जाते हैं जबकि ब्लीचीज में पाए जाने वाले परॉकसाइड या फ्लॉरसेंट वाइटनर्स आपके कपणों को एक नई चमक देते हैं डिटरजेंट को वाश कार एक मिल चलती है तो उससे आधी किलोग्राम कारबन डायोकसाइड निकलती है अमेरिका में एक घर में एक साल में आउसतन तीन सो बार कपड़े धुलते हैं इसका मतलब हुआ कि एक साल में यूज किये गए लॉंड्री डिटरजेंट्स के कारबन फुट्प्रिंट्स ल अब आप दुनिया भर के लोगों द्वारा यूज किये जाने वाले डिटरजेंट्स के कारबन फुट्प्रिंट्स के बारे में सोचेंगे तो ये वैल्यू बहुत ज्यादा होगी दूसरी और धुलाई में यूज किये जाने वाले डिटरजेंट्स में पाय जाने वाले केमिकल्स जब नदियों या नहरों में मिलते हैं तो उनसे बड़ी समस्याइं उत्पन होती है क्या आप बता सकते हैं कि इससे क्या समस्याइं आएंगी वीडियो को रोकिए और सोचिए इसका आंसर होगा डिटरजेंट्स में पाय जाने वाले केमिकल्स पानी में रहने वाले जानवरों के लिए जहरीले होते हैं इसी तरह का एक केमिकल है फॉसफेट यह बहुत से वाशिंग पाउडर्स में पाया जाता है और इससे यूट्रोफिकेशन होता है यह तब होता है जब ज़्यादा मातरा में फॉसफेट जीलों और नदियों में मिलता है जिससे उनमें बड़ी मातरा में पॉधे और एलगी उगने लगते हैं समस्य की शुरुआत तब होती है जब ये पौधे और एल्गी मर जाते हैं जो बैक्टीरिया इन डिकेंग प्लांट्स को खाते हैं वे पानी में घुली हुई ऑक्सीजन का यूज करते हैं घुली हुई ऑक्सीजन में कमी के कारण जील में पाय जाने वाले जीवों की वराइटी में परिवर्दन आ जाता है उधारन के लिए व्यापार और मनोरंजन में यूज होने वाली मचली ट्राउट अनावश्यक मचली कार्प से रिप्लेस हो रही है क्योंकि ट्राउट के मुकाबले कारप पानी में कम घुली हुई ऑक्सीजन होने पर भी सर्वाइब कर सकती है ये भी संभव है कि कोई मचली बचे ही ना एन्वार्मेंट पर होने वाले इन दुष्ट प्रभावों के कारण उपभुकता ग्रीन डिटरजेंट्स को विकसित करने पर बल दे रही है आज आप उन डिटरजेंट्स को भी यूज कर सकते हैं जिनमें कोई परफ्यूम या डाइज नहीं होते इनमें जेनरली फॉसवेट नहीं होता और ये पूरी तरह बायो डिग्रेडेबल होते हैं इसके लावा इन्हें ठंडे पानी में यूज करने के लिए डिजाइन किया जा रहा है क्या आप बता सकते हैं कि ऐसा क्यूं है विडियो को यहीं रोकिए और सोचिए इसका अंसर ये है कि ठंडे पानी का यूज करने से वाशिंग मशीन द्वारा पानी को गर्म करने के लिए आवशेक एलेक्ट्रसिटी में कमी आएगी जिससे कि हर वाश साइकल से जोड़े कार्बन फुट्प्रिंट में भी कमी आएगी वहीं दूसरे तरीखों में कॉंसंट्रेटेड फार्मूलों का यूज शामिल है इसमें डिटरजेंट्स की पैकिंग के लिए यूज होने वाले बॉक्सिस का लिमिटेड यूज किया जाता है जिससे शिपिंग और ट्रकिंग लोड कम होता है और कम आईल यूज होता है